भारत में मोबाइल फोन बेचने वाली चीन की कंपनियों को केंद्र सरकार ने आगाह किया है कि वे भारत में अपनी सप्लाई चेन को पारदर्शी बनाएं। हाल में एक इंटरव्यू दिया आईटी मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर ने। उन्होंने इस इंटरव्यू में कहा कि चीन की कुछ कंपनियां भारतीय मोबाइल कंपनियों को बाजार से हटाने के लिए गलत तरीकों का, गलत हथकंडे अपना रही हैं और उनकी सप्लाई चेन पारदर्शी नहीं है। चीन की कंपनियां टैक्स चोरी भी कर रही हैं, उन्होंने ये भी कहा। सर, क्या चीन की कंपनियों के साथ सरकार बड़ी सख्ती करने वाली ऐसी मंशा दिखती है आपको?
हाँ, इस बात की संभावना लगती है क्योंकि चीन की कंपनियों को लेकर अभी हमने पिछले दो तीन महीनों में कई सारे अलग अलग बदलाव देखे, जिसमें एक बदलाव चीन से, से सस्ते आयातों पर रोक लगाने की नई कोशिशों के तौर पर था। पर मोबाइल के बाजार में जो बाजार पूरी तरह चीन की कंपनियों के कब्जे में है और ये कब्जा चूंकि भारत सरकार ने ही उनको बुलाया और पीएलआई इंसेंटिव देकर भारत में कंपनियों को, को मोबाइल फ़ोन की फैक्ट्रियाँ लगाने के लिए कहा, तो आज स्थिति यह है कि साठ फीसदी मार्केट शेयर बाजार का xiaomi के पास है, आ, जो आ, इंडियन मार्केट का चीन कंपनियों के पास इक्कीस परसेंट xiaomi के पास है, vivo और रियलमी के पास चौदह परसेंट है और OPPO के पास दस परसेंट है। बड़ा हिस्सा, सबसे बड़ा हिस्सा ये चीन की कंपनियां मिलकर आ, कर आ, अपने हाथ में लिए हुए हैं। लंबे समय बाद सरकार को ये बात समझ में आया कि चीन की कंपनियों के कामकाज में कुछ भी साफ सुथरा नहीं है भारत में, जबकि उन्हें बुलाया गया था और उनको यहाँ फैक्ट्रियां लगाने के लिए कहा गया था। अब ये जो बयान भारत के मंत्री की तरफ से आया, सरकार की तरफ से आया, वो थोड़ा चौंकाने वाला है और उससे हमें दो तरीके के, के आ, मतलब निकलते दिख रहे हैं। पहली चीज़ तो ये कि सरकार को अब ये समझ में आया है कि चीन की कंपनियां टैक्स चोरी कर रही हैं, उसके मामले पकड़े गए, ईडी ने छापेमारी की इन कंपनियों के यहाँ, लेकिन इससे कंपनियों के कारोबार में कोई कमी नहीं आई, उनके कारोबार कोई प्रतिबंध नहीं हुआ। यानी एक तरफ एजेंसियां उनको टैक्स चोरी के लिए पकड़ रही हैं, दूसरी तरफ वो कंपनियां अपना कारोबार भी कर रही हैं, बिजनेस भी कर रही हैं, विज्ञापन भी कर रही हैं।
बिजनेस भी कर रहे हैं।
सामान्य परिस्थितियों में कोई सामान्य व्यक्ति के साथ ऐसा नहीं होता है। अब सरकार ने ये इस तरीके इस किस्म की चेतावनी दी है कि अगर चीन की कंपनियां अपने कारोबार को ठीक नहीं करेंगी तो उनके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो क्या उनके खिलाफ कार्रवाई का मतलब उन्हें बाजार से बाहर किया जाएगा? भारतीय बाजार में जो मोबाइल की मांग है उसको कौन पूरा करेगा? दूसरी चीज़ इसमें एक और महत्वपूर्ण बात है कि चीन की कंपनियों के कामकाज का ये तौर तरीका पिछले दस साल से सिर्फ वित्तीय तौर पर टैक्स ना देने के तौर पर ही इसमें बहुत सारी अनियमितताएं नहीं थी, इन कंपनियों का पूरा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क भी अपारदर्शी था। तो सरकार ने कहा है कि इनका डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क कैसे फ़ोन मंगाती हैं, कैसे डिस्ट्रीब्यूट करती हैं, फैक्ट्री में बनाकर असेंबल करके किनको भेजा जाता, इसके बारे में भी सरकार को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं, तो इसे पारदर्शी करने के लिए कहा गया है। ये इस लेवल तक जाएगा कि आ, कि इन, इन पर प्रतिबंध लगे सख्त हों, इस बात की संभावना नहीं है। शुभम ने आपको भी बताया कि भारत का आ, का इलेक्ट्रॉनिक्स निर्यात बढ़ा है, जिसमें इन कंपनियों की एक बड़ी भूमिका है, लेकिन शायद सरकार की तरफ से इन्हें सख्त चेतावनी दिए जाने के आसार बनते दिखाई दे रहे हैं।